हाँ फ्रेंड्स मैं हुरु पाली और आपको वेल्कन कोते हूं मैं यूटिब चनल पाली स्कीचन अड़ाइश्टर में यह है मेरा यूटिब का पहला विडियो और आज यू मैं बनाने जा रही हूं वह है तंदूरी चिकन तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो तंदूरी चिकन के लिए मैं ली हूँ एक गोटा चिकन को दो डिवाइट कर ली हूँ दो पीस में तो पहले हम ऐसे इसको कट कर लेंगे फिर हमें एक बॉल लेंगे उसमें चाट चमच दही और आप पांच मच चमच भी ले सकते हैं उसके बाद दो चमच अदरक लेसन का पेस्ट टेस्ट वाइज नमक हल्दी पाडर मिच्चा पाडर अगर आपको जाल ज्यादा पसंद पता ज्यादा मिर्चा पार्डर भी ले सकते हैं तोड़ा सा गल मिर्च का पार्डर और ये तांदोरी मसाला और एक फाल निम्बू भी ने चल लेंगे मेरिनेट के लिए हमारा मसाला रेडी है अब हम इसे मेरिनेट करेंगे अच्छे से अंदर अंदर देके मेरिनेट करेंगे ताकि मसाला अच्छे से अंदर पर जाए और हमारा चिकन जो है अच्छा बनेगे अच्छी तरह से अंदर देगे अच्छी तरह से अंदर करेड़ा जाना तो देखेंगे अभी हम 15-20 मिन्याय के लिए रख देंगे जैसे जैसे हम मैं मार बोर्ट करके मैं इस से भी कट हम उन्हें दोन स्ट्रीम करेंगे थिरी में थड़ा सब्धनिया पती इसमें अंदर घुसाएंगे तक कि यूच अव Kr Ing श्च आएगा दोनाथी लिए प्रत्रीम्गा हुआं दो बहुत ही अच्छा बनेगा थोड़ा मिर्चा भी ऐसे करके इसके अंदर डाल देंगे सेम दूसरे में भी ऐसे ही कर देंगे मुझे ज्यादा मिर्चा नहीं खानी है इसलिए मैं कम ही यूज़ करते हूं कि अपको जितना खाना है आप उससी साथ सी उस कर सकते हैं तो चलिये अब इसे करते हैं तो स्टीम करने के लिए मैं लिह हूं इटली सांचा क्योंकि मेरे पाद पास कि में सेres运, एक MILLION आल Тогда तो इसमें थोड़ा पानी करें, शें दरना एं चिकेन पूर शें दूसरा वाला चिकन भी ऐसे ही रखेंगी इच्छे से सैट करके और भी ढखना लगा दोंगी पहले आप आंच को हाई रखेंगे फिर आप लो टू मिडियम रखेंगे और इसी इसाब से आप आधा हंट पर से स्टिम कर देंगे देखिए 15-20 मिनिट के बाद मैं इसे चेक करने के लिए खोले हूँ अच्छा से पख गया है ये और इसे फ्राइए करेंगे फ्राइए करने के लिए में इसक्यूं रिफाइन ओयल आप चाहे तो घी भी उस कर सकते हैं या मास्टर ऑल भी उसकर सकते हैं तो हम अभी चिकेन को डाल देते हैं इसे धास देते हैं अभाल देखी आम कर देते हैं धिकेन अच्छे टोष टाहे हो चिका है अब अभाशनर्थ करें आप से न में चाशिकाल में जलागि कर देते हैं चारस लावस हुन देखी आँ ना कृटारी कर दो landsca़ दोल पर जिए जबंगे दोला जाएं यह हो जाने के वाल जो मैं काजियो और आल्मण को रोस्ट कीटी उसको व्राइनि कर ली हूँ अच्छे से इसको अब आई जाने के अब आप दीनी को सीम में ही रखिए सीम में थोड़ा सा पखने लिए अब हमें स्नाइट करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर थोड़ा सा मिक्सा पाउडर और पेस्ट रखिए नमक अच्छे से में लिए लिए देखिए मेरा तंदूरी चिकन बन के रेडी है दिखने में कितना यम्मे लग रहा है और खाने में भी बहुत है टस्की है तो मेरा तंदूरी चिकन बन के रेडी है अगर आपके रेस्ट के बसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और एपरे फ्रेंड सुद्रा सेयर कीजिए और मेरे अगले बेसे लिए इंतर चाहिए तक के लिए बादाए तक कि भी बादा तक कम रपके जड़ कर दाएब कि पर एब बात्म का कुछ है